गुड मॉर्निंग तो आज आपके मधुकलश पुस्तक से जो है दसवां पाठ, शिकारी राजकुमार, ये देखते हैं। यहाँ पर जो इस कहानी में है, इस कहानी में बताया गया है कि पशु पक्षी जो होते हैं, उनकी जो हत्या होती है, वो करना बहुत ही आसान है। लेकिन किसी का जीवन छीनना ये सही कार्य नहीं है। तो पहले कहानी देखते हैं। मई का महीना था और दोपहर का समय था। सूर्य की किरणें सामने से हटकर सर पर जा पहुँची थी। ऐसा प्रतीत होता था मानो पृथ्वी उसके भय से थर थर काँप रही हो। मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी थी, ठीक है। ठीक ऐसे ही समय में एक मनुष्य एक हिरन के पीछे तेज़ी से घोड़ा घोड़ा दौड़ाए जा रहा था। उसका मुँह लाल हो रहा था, घोड़ा पसीने से लथपथ था। किंतु मृग भी वायु वेग से जा रहा था। जो एक आदमी था, ठीक है, जो कि हिरन के पीछे जो है वो दौड़ रहा था, ठीक है, और वो खुद जो आदमी था वो खुद घोड़े पर सवार था। वो आदमी कौन था? वो आदमी जो था वो एक राजकुमार था, ठीक है, और वो हिरन का शिकार करने के लिए हिरन के पीछे दौड़ रहा था अपने घोड़े पर बैठ के, और हिरन जो था वो भी बहुत तेज़ी से भाग रहा था अपना जान बचाने के लिए। इसी दौड़ की जीत हार पर उसका जीवन निर्भर था। किसका? हिरन का। मृग का भागना उसे इस बात का अवसर ना देता था कि वह अपनी बंदूक को संभाले। मृग इतनी तेज़ी से भाग रहा था कि राजा को, राजकुमार को समझ में नहीं आ रहा था कि वो अपना बंदूक कैसे संभाले। मृग और अश्वरोही मतलब जो अश्व पे, अश्व मतलब होता है घोड़ा, ठीक है, तो घोड़े पे जो सवार था मतलब राजकुमार के बीच अधिक अंतर होता जाता था कि अचानक मृग पीछे की ओर मुड़ा। सामने की राह बंद थी, मतलब मृग आगे नहीं जा पाता क्योंकि उसके सामने जो राह थी वो बंद हो चुकी थी, आगे का रास्ता मतलब ख़त्म था। तो वो क्या किया, वो वहीं रुक गया जो हिरन था। उसका शरीर शिथिल पड़ गया। उसने एक करुणा भरी दृष्टि चारों ओर फेंकी, किंतु उसे हर तरफ़ मृत्यु ही मृत्यु दिखाई दे रही थी। अश्वरोही के लिए इतना समय बहुत था। उसकी बंदूक से गोली क्या छूटी, मानो अग्नि की एक प्रचंड ज्वाला उगल दी। हिरन भूमि पर लौट गया। उसने हिरन को गोली से मार दिया। मृग पृथ्वी पर तड़प तड़प पृथ्वी पर पड़ा तड़प रहा था और अश्वरोही की आँखों से प्रसन्नता की ज्योति निकल रही थी। मतलब उसने जब हिरन को मारा, मृग को मारा, तो मृग मतलब पृथ्वी पे पड़ा पड़ा तड़प रहा था और उस वक्त जो जिसने मारा था वो क्या उस, वो उसकी आँखों में प्रसन्नता थी, खुशी थी, उसको लग रहा था उसकी ये बहुत बड़ी जीत है। अचानक उसने अपने सामने एक संन्यासी को खड़ा देखा। वो आदमी ने मृग को देख को देखकर उस संन्यासी ने कहा, राजकुमार, तुम्हें आज बहुत ही अच्छा शिकार हाथ लगा। इतना बड़ा मृग इस सीमा में कभी कभी ही दिखाई देता है। उन संन्यासी ने राजकुमार को कहा, राजकुमार, आपको तो बहुत बड़ा आज शिकार हाथ लगा है। इस तरह का मृग जो है, इतना बड़ा मृग वो कभी कभी ही दिखाई देता है। राजकुमार के अचंभे की सीमा ना रही। राजकुमार बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हुआ। उसने देखा कि साधु उसे पहचानता है। राजकुमार बोला, जी हाँ, मैंने आज तक इतना बड़ा हिरन नहीं देखा, लेकिन इसके पीछे मुझे बहुत हैरान होना पड़ा। मतलब मैंने भी ऐसे हिरन देखा नहीं, लेकिन मुझे इसके पीछे परेशान बहुत, हैरान बहुत होना पड़ा। संन्यासी ने दयापूर्वक कहा, निसंदेह तुम्हें दुख उठाना पड़ा होगा। तुम यहाँ ऐसी कड़ी धूप में कब तक खड़े रहोगे? मेरी कुटी मतलब कुटिया समीप ही है, वहाँ चलकर विश्राम कर लो। तो संन्यासी ने कहा, मेरी जो कुटिया है वो सामने ही है, तुम वहाँ चलकर विश्राम कर लो। यह कहकर संन्यासी ने उस मृग को रक्तमय शरीर ऐसी सुगमता से उठाकर कंधे पर धर लिया, मानो वो एक घास का कट्ठा हो। राजकुमार संन्यासी के पीछे पीछे चल दिया। उसे संन्यासी के शारीरिक बल पर आश्चर्य हो रहा था। संन्यासी जो थे वो क्या किए, वो मृग जो था उसको उठाकर अपनी पीठ पे रख लिए और राजा को कहते हैं कि आप मेरी कुटिया में चलकर थोड़ा विश्राम कीजिए। संन्यासी की कुटी हरे भरे वृक्षों के बीच में थी। शीतल मंद सुगंधित वायु चल रही थी। वहाँ की शीतल वायु का प्रभाव राजकुमार पर ऐसा पड़ा जैसे मुरझाए हुए वृक्ष पर वर्षा का। राजकुमार जाकर संन्यासी के सामने बैठ गया और भक्तिपूर्वक बोला, महात्मा, आपका प्रेम सराहनीय है। यदि मैं गृहस्थी के बंधन में ना पड़ा होता तो आपके चरणों से पृथक होने का ध्यान स्वप्न में ही ना करता। संन्यासी मुस्कुराकर बोला, तुम्हारी बातों से मैं बहुत प्रसन्न हूँ। मेरी इच्छा है कि तुम कुछ दिनों, कुछ दिन यहाँ ठहरो। तुम भी आखेट प्रिय हो और मैं भी। हम दोनों को अपने अपने गुण दिखाने का अच्छा अवसर प्राप्त हुआ है। तुम रुको और शिकार में मेरा साथ दो। ठीक है? तो संन्यासी क्या कहते हैं, राजकुमार जो थे जब वहाँ पे संन्यासी के कुटिया में जाने लगे तो वहाँ इतना अच्छा वातावरण था कि वो बहुत मतलब प्रसन्न हुए राजकुमार और उन्होंने कहा कि अगर मैं शारीरिक मतलब मैं ये सॉरी संसारिक शारीरिक मानसिक ये सब बंधन में नहीं बंधा रहता, गृहस्थ के बंधन में नहीं बंधा रहता तो मैं पक्का था कि मैं आपके इस कुटिया में ही आपकी सेवा में लीन रहता और अपना जीवन यहीं ख़त्म करता, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। तो जो संन्यासी थे उन्होंने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं, तुम यहाँ कुछ दिन रुको, ऐसे में हम दोनों को अपना अपना जो है गुण दिखाने का अवसर मिलेगा, ठीक है, तुम रुको और शिकार में मेरा साथ दो। ये संन्यासी ने कहा। संन्यासी महात्मा शिकार खेलते हैं, सोचकर राजकुमार को हैरानी हुई। कुछ सोच विचार कर उसने संन्यासी का आतिथ्य स्वीकार कर लिया और उसे शरण देने के लिए धन्यवाद दिया। रात दस बजे का समय था। संन्यासी ने कहा, अब हमारे चलने का समय हो गया है। राजकुमार पहले से ही तैयार था। दोनों शिकारी नदी के तट पर नालों और रेत की टीलों को पार करते चुपचाप चले जा रहे थे। कोई एक घंटा चलने के बाद वे एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ एक ऊँचे टीले पर घने वृक्षों के नीचे आग जलती दिखाई पड़ी। एक बड़े छायादार वृक्ष के नीचे अस्त्र शस्त्र से सुसज्जित दस बारह मनुष्य चरस पी रहे थे। जब वो लोग निकले तो वो लोग ऐसी जगह पे निकले थे, ठीक है, जहाँ पर जब वो लोग पहुँचे तो एक वृक्ष के, छायादार वृक्ष के नीचे जो थे कुछ लोग जो थे, बारह मनुष्य होंगे, वो लोग चरस पी रहे थे। राजकुमार ने पूछा, क्या ये लोग शिकारी हैं? संन्यासी ने धीरे से कहा, बड़े शिकारी हैं। ये राह चलते यात्रियों को शिकार करते हैं। ये बड़े भयानक पशु हैं। इनके अत्याचारों से गाँव के गाँव बर्बाद हो गए। इन्होंने जितनों को मारा है उसका हिसाब परमात्मा ही जानता है। यदि आपको शिकार करना हो तो इनका शिकार कीजिए। ये ही पशु हैं जिन पर शस्त्रों का प्रहार करना उचित होगा। राजकुमार ने, राजकुमार के जी में आया कि वह एक दो मार डाले, किंतु संन्यासी ने रोका और कहा, इन्हें छोड़ना ठीक नहीं, आगे चलो, संभव है इससे अच्छा शिकार हाथ आए। अब इन लोगों ने नदी का किनारा छोड़ दिया। जंगल के पीछे भी जंगल भी पीछे रह गया। सामने एक कच्ची सड़क दिखाई पड़ी और थोड़ी देर में एक बस्ती भी दिखाई देने लगी। संन्यासी राजकुमार से बोले, आओ इस मौलसीरी के वृक्ष पर बैठे, परंतु देखो बोलना मत। यहाँ एक भयानक जीव रहता है जिसने अनगिनत जीवों का वध किया है। राजकुमार ने अपनी बंदूक संभाल ली और शिकार की बाट देखने लगा।
रात आधी से अधिक व्यतीत हो चुकी थी। एकाएक सामने कुछ हलचल मालूम हुई और कमरे के द्वार खुल गए। कमरे के हर कोने में सुख की सामग्री दिखाई दे रही थी। बीच में एक हष्ट-पुष्ट मनुष्य गले में रेशमी चादर डाले, माथे पर तिलक लगाए, गद्दी के सहारे बैठा था। उसके सामने नर्तकियों के दल के दल चले आ रहे थे। संगीत आरंभ हुआ और साथ ही मद्यपान भी चलने लगा। राजकुमार ने चकित होकर पूछा, यह तो कोई बहुत बड़ा रईस जान पड़ता है। संन्यासी ने उत्तर दिया, नहीं, ये रईस नहीं है, एक बड़े मंदिर के महंत हैं। नाम के लिए संसार का त्याग कर चुके हैं। सीधे साधे मनुष्य इन पर विश्वास करते हैं। ऐसे रंगे शियारों से संसार को मुक्त करना आपका परम धर्म है। यदि आप शिकार करना चाहते हैं तो इनका कीजिए। इससे आपकी प्रजा का हित होगा तथा आपका नाम और यश भी फैलेगा। वो लोग जहाँ गए थे वहाँ पे जो संन्यासी थे उन्होंने पहले कुछ लोगों को दिखाया, बोला कि ये लोग दूसरों को बहुत परेशान करते हैं, आपको अगर शिकार करना है तो इन लोगों का कीजिए। फिर वो लोग आगे बढ़े और वहाँ पे उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति को दिखाया जो कि बहुत ही ज़्यादा मतलब रईस दिख रहा था, जान पड़ रहा था बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। तो वो क्या था, ये जब राज राजकुमार ने कहा ये तो बहुत रईस है, तो उसने कहा नहीं, ये रईस नहीं है, ये एक मंदिर का महंत है। लोग इस पे भरोसा करते हैं, इसके पास आते हैं, लेकिन ये लोगों को ही अपना शिकार बना लेता है, ये लोगों से पैसे ले लेता है, ठीक है। ये दुनिया को दिखाने के लिए ऐसा किया है कि जैसे कि इसने दुनिया का त्याग कर दिया है, मोह माया का त्याग छोड़ दिया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये सारे गलत काम करता है। तो आपको अगर शिकार करना है तो आप इसका कीजिए। सीधे साधे मनुष्य इन पर विश्वास करते हैं। ऐसे रंगे सियारों से संसार को मुक्त करना आपका परम धर्म है। यदि आप शिकार करना चाहते हैं तो इनका कीजिए, इससे आपकी प्रजा का हित होगा और आपका नाम भी और यश भी फैलेगा। दोनों शिकारी नीचे उतरे। राजकुमार को इन शिकारों से ऊँचे के में सच्चे उपदेश को का सुख प्राप्त हो रहा था। दोनों आगे बढ़े। अब उन्होंने ऐसी बस्ती में प्रवेश किया जहाँ की सड़कों को देखकर मालूम होता था कि कोई बड़ा नगर है। संन्यासी एक विशाल भवन के सामने एक वृक्ष के नीचे ठहर गए और राजकुमार से बोले, यह सरकारी कचहरी है। यहाँ राज्य का एक बड़े कर्मचारी रहता है जिसे सबूदार कहते हैं। यहाँ की न्याय प्रियता द्रव्य पर निर्भर है। धनवान दरिद्रों को पैरों तले कुचलते हैं। फिर थोड़े आगे जाकर जो है वहाँ पे जो संन्यासी थे उन्होंने एक वो दिखाया कार्यालय दिखा दिखाया जहाँ पे जो कर्मचारी थे वो जो बड़े, जो अमीर लोग थे वो लोग छोटे गरीब लोगों को अपने पैरों की धूल के समान भी नहीं समझते थे। तो एक तरह का वो भी गंदगी था। तो उनका कहना था संन्यासी का कि अगर आपको ख़त्म करना है तो आप ऐसे लोगों को ख़त्म कीजिए, आपको शिकार करना है तो ऐसे लोगों का शिकार कीजिए। यही बातें हो रही थी कि सामने दो आदमी दिखाई दिए। दोनों शिकारी वृक्ष की ओट के में छिप गए। संन्यासी ने कहा, शायद सबूदार साहब कोई मामला तय कर रहे हैं। इतने में एक आवाज़ आई, तुमने एक विधवा औरत की जायदाद ले ली है। मैं इसे भली भांति जानता हूँ, यह कोई छोटा मामला नहीं है। मैं एक हज़ार रुपये से कम पर बातचीत नहीं करना चाहता। राजकुमार में इससे अधिक सुनने की शक्ति ना रही। क्रोध के मारे नेत्र लाल हो गए। जी चाहता था कि यहीं इस निर्दयी का वध कर दे। उसके राज्य में इतना अन्याय। संन्यासी ने राजकुमार को रोका और बोले, आज हम इस शिकार का समय, आज इस शिकार का समय नहीं है। यदि आप ढूंढेंगे तो ऐसे शिकार बहुत मिलेंगे। मैंने इनके कुछ ठिकाने बता दिए हैं। अब प्रातः काल होने में अधिक विलंब नहीं है। कुटी अभी यहाँ से दस मील होगी। आइए शीघ्र चलें। दोनों शिकारी तीन बजते बजते कुटी में लौट आए। आधे घंटे में राजकुमार तैयार हो गए। संन्यासी के प्रति अपना विश्वास और कृतज्ञता प्रकट करते हुए उनके चरणों में अपना मस्तक नवाया और घोड़े पर सवार हो गए। संन्यासी उनको हर ऐसी जगह पे ले गया जहाँ पे भ्रष्टाचार होता था, जहाँ लोग जो है जहाँ जो अमीर लोग हैं वो छोटे लोगों को जो कुचलते थे। जैसे बहुत सारे ऐसे हैं जो महंत, जो पुजारी थे, ठीक है जो मंदिर, मस्जिद या चर्च के नाम पे या भगवान अल्लाह या कह सकते हो जीसस के नाम पे लोगों को ठगते हैं, ठीक है। जो ऐसे ऐसे लोग जो हैं, ऐसे ऐसे लोगों से पुजारी का मेन मकसद वो संन्यासी का मेन मकसद था मिलाने का, ठीक है किसको? राजकुमार को, ताकि राजकुमार समझ सके कि सच में शिकार किसका करना चाहिए, किसको इस दुनिया से खत्म होने की ज़रूरत है, ठीक है। तो वो लोग फिर अपने कुटिया में चले गए और फिर जो राजकुमार है वो तैयार हो गए अपने घर जाने के लिए। संन्यासी ने उसकी पीठ पर हाथ फेरा, आशीर्वाद देकर बोले, जब राजकुमार उनको नम प्रणाम करते हैं।
अपना मस्तक नवाते हैं उनके संन्यासी के सामने, ठीक है? तो संन्यासी उनको आशीर्वाद देकर बोलते हैं, राजकुमार, परमात्मा ने तुम्हें अपनी सृष्टि पर राज करने के लिए भेजा है। तुम्हारा धर्म है कि तुम प्रजा की रक्षा करो। दीन पशुओं का वध करने में कोई साहस नहीं, कोई बहादुरी नहीं। सच्चा साहस और सच्ची बहादुरी दीनों की रक्षा और उनकी सहायता करने में है। जो मनुष्य केवल चित्त के विनोद के लिए जीव हत्या करता है, वे निर्दयी है। तुम्हारे लिए ऐसे शिकारी की आवश्यकता है जिसे तुम्हारी प्रजा को सुख पहुँचे। पशुओं का वध ना करके तुम्हें उन हिंसकों के पीछे दौड़ना चाहिए जो धोखा देकर दूसरों का वध करते हैं। वध करो दूसरों को जीवित रखने के लिए। ऐसे अखेट करो जिससे तुम्हारी आत्मा को शांति मिले। यही तुम्हारा धर्म है। जाओ, परमात्मा तुम्हारा कल्याण करे। संकलित, ठीक है। ये जो है, ये संन्यासी उनको क्या बोलते हैं कि राजकुमार जो पशु पक्षी, ठीक है, ऐसे पशु पक्षी जिनकी कोई गलती नहीं है, उनको मारने में बहुत कोई बहादुरी नहीं है, ठीक है। लोगों को लगता है कि वो बहुत बहादुर वाला काम कर रहे हैं, लेकिन इसमें कोई बहादुरी नहीं है। अगर आपको मारना ही है, अगर आपको वध ही करना है, तो ऐसे लोगों का कीजिए जो कि गरीब लोगों को सताते हैं, जो कि अपने फ़ायदे के लिए दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं, जो कि धो, किसी को धोखा देकर दूसरों की हत्या करते हैं, वध करते हैं। क्योंकि आपको भगवान ने, आपको परमात्मा ने इस सृष्टि पर भेजा है राज्य करने के लिए, अपनी प्रजा का ख्याल रखने के लिए। तो आप अगर ऐसी गंदगी, ऐसी बुराइयों को दूर करेंगे समाज से, तो आपकी प्रजा उसमें खुश रहेगी। तो ये एक संन्यासी जो है, उनका मेन मकसद था राजा को इतने जगह पे ले जाना, घुमाना, सिर्फ ये ताकि राजा को समझ में आए कि जो पशु पक्षी हैं, जो कि बेजुबान पशु पक्षी हैं, ठीक है, जो कि अपनी भावनाओं को हमारे सामने प्रकट नहीं कर सकते, उनको मारने में बहुत कोई आ, मतलब बहुत बड़ी जीत नहीं है। अगर हमें ख़त्म करना है तो हमें इस संसार से बुराई को ख़त्म करना है या बुरे कर्म करने वालों को ख़त्म करना है, ठीक है। तो ये आपका जो था, ये आपका दसवां पार्ट था शिकारी राजकुमार। इसको आप लोग एक बार और पढ़िएगा। नेक्स्ट वीडियो में दूसरा चैप्टर देखेंगे। Thank you.